हेलो स्ट्टेंट वेलॅपम टू आवर चैनल जैनेत्गुरू आज हम देखेंगे Genetix का एक प्यारा सा और बहुत हिस इससस इंपल टोपिक wno आप झित स्का नाम है दो मौनो हाइब्र कर देफिनिशन क्या है तो सबसे पहले ने हम देखते हैं कि मोनो हाइबरीड क्रॉस होता क्या है? जभी हम कि एक करेक्टर की इस्टर्डी एक टाइम पे करते हैं, मान लिजी कोई से अभी करेक्टर आप उठाईए और उसकी स्टर्डी एक ही की टाइम पर करना है आपको ठीक है तो उससे हम कहेंगे मोनो हाइब्रीड क्रॉस क्या कहेंगे मोनो हाइब्रीड क्रॉस अधिशनल लिखता हूं मैं यस इस्टडी ओफ इस्टडी ओफ रफ रफ करेकटर एट आए ताइम इस्टडी ओफ वन करेकटर एट एट आइम इस्टडी ओफ रफ रफ रॉन आश्याज वनो हाइब्रीड क्रॉस याने कि जब जब एक spot हो, एक करेक्टर के स्टड़ी एक टाइम पे करेंगे तो उसे हम पोलेंगे मोनो हइब्रीड क्रोस अगर क्लेक्टर एक टाइम पे करेंगे तो क्या है डाई हाइब्रिड क्राइब एक्जाम्पल के लिए ता है, जैसे मेंडल ने अपने ही एक्सपेरिमेंट में लिया था, उसने प्लांट हाइड ले थी टॉल, तो उसने एक टाइम पर टॉल ही लिया था, अब उसके साथ प्लांट हाइड के साथ उसने सीड गर्ड नहीं किया ना, उसने सीड गर्ड इंक्ल चलिए अब हम देखते हैं कि करते कैसे हैं Mono Hybrid Cross, उसको format देखेंगे, तो सबसे पहले हमें character लेना है, तो example के तौर पर मैं लेता हूँ कि plant height लेता हूँ, जो कि आपके NCID के book में दे रख है example, तो देखते हैं, माल लेजे plant height के लिए जो gene responsible है, वो है capital T, capital T के वाई से जो plant है वो यानि capital T के वाज़े से कोई plant tall हो रहा है, तो small t के वाई से क्या होगा, dwarf होगा, ठीक है, अब हमें इसको क्या करना है, cross कराना है, अब cross कैसे कराएंगे देखें, पहला तो लेते हैं parents generation, एक मिनिट, पहले हम लेंगे parents generation, यह format है लिखने का तरीका है basically, parents generation, ठीक है, अब देखे, parents generation लेंगे, इसमें हम लोगो pure plant लेना है, pure plant का मतलब होता है, कि आपको homo jagus character लेना है, जैसे कि माल लेगे tall है, तो हम tall के लिए जो gene लेंगे, वो होगे capital T, capital T, और जो dwarf है उसके लिए gene लेंगे, इसको हम बोलते है, homo jagus या pure gene लेते हैं, तो parent generation में हम pure character को ही cross कराएंगे, तो देखते है, parent generation में हम लेते हैं पहले, capital T, capital T, इसको cross कराएंगे किसके साथ, small T, small T के साथ, capital T, tall, small T, dwarf, capital T, tall, small T, dwarf, और दोनों ही क्या हैं, pure है, pure means homo jagus है, यानि दोनों को जो gene है, वो सेम है, identicals है, तो इसलिए हम इसको बोलते है, homo jagus या pure genes बोलते है, अब हमें देखना है, next step जो आता है, उसमें बनता है gamut formation, gamut formation, ठीक है, तो capital T का जो gamut बनेगा, वो capital T ही बनेगा, इसका जो gamut बनेगा, वो बनेगा small T, दोनों ही first generation में आके मिलेंगे, तो क्या बन जाएगा capital T, small T, ठीक है, अब हमें देखना है, हमें पता है, जो capital T, capital T है, ये क्या है, tall plant है, और जो small T, small T है, वो क्या है, dwarf plant है, अब हमें यही देखना है, कि F1 generation, ये जो हमें मिला, ये first generation है, अब हमें देखना कि first generation में हमें कौन सा character मिला, अब ध्यान से देखिए, इसके पास जो character है, इसके पास दोनों है, capital T के वरे से tall भी हो सकता है, और small T के वरे से dwarf भी हो सकता है, तो ये जो हमें F1 generation में जो मिलता है, वो सारे ही tall plant मिलते हैं, यानि कि all are tall, अब देखिए कैसे, मालने जो इसके पास वो capital T भी है, small T भी है, capital T के वरे से responsible क्या है, tall है, और small T के वरे से क्या है, dwarf है, तो इसके पास दोनों जीन है, और हमें tall ही क्यों मिला, तो यहाँ पे बहुत ही प्यारा लोग आता है, उसको बोलते है, law of dominance, law of dominance, law of dominance हम यह बताता है, कि आपको जब भी आप दो pure character को cross कराएंगे, तो first generation में जो भी character आपको appear होगा, वो character आपका dominant character होगा, कहने का मतलब देखिए, हमने cross tall को भी कराया था, dwarf को कराया था, लेकिन हमें पहले generation में क्या मिला, सारे tall मिले, यानि all are tall, हमें dwarf ही मिल सकता था, लेकिन dwarf नहीं मिला, एक famous example लेंगा, बहुत ही rude example है, आप समझेए कि एक बाई, जैसे कि हमारे famous superstar अमिता बच्चन जी है, उनकी height tall है, उनकी wife की height short है, ठीक है, उनके जो बच्चे हुए, वो सारे बच्चे tall थे, इसका मतलब क्या, जो अमिता बच्चन का जो gene है, height वाला, व इसका मतलब क्या है, tall क्या है, dominant character है, और यहाई से एक law आता, इसको बोलते है, law of dominance, क्या बोलते है, law of dominance, याद रखेगा law of dominance क्या कहता है, जो यसा भी character, कोई सा भी character, अगर वो f1 generation में दिखता है, तो वो कौन सा character है, dominant character है, लिखते है law of dominance, character, character, which appear in a f1 generation, f1 generation, are known as dominant character, are known as dominant character, हाँ, याद रखेगा जो example मैंने दिया, famous stars, मिताब बचनवाला, वो सिर्फ वो humans के लिए applicable नहीं, law of dominance, वो तो बस एक हमने रूर सा example लिया, यह सारे law of dominance, जितने ही plants के लिए applicable होते है, ठीक है, तो चलिए, देखते हैं क्या हो गया, आगे देखते हैं क्या होता है, parent generation देख लिया, आपको लिखने का format यह ही रहेगा, parent generation, gamit formation, ठीक है, यह f1 generation, आप देखते हैं आगे क्या होता है, अब हमें क्या करना है, जितने है, एफ़न जननेशन को उसी से ही cross करा देना है, यानि कि जो हमें, गैमिट्स फॉर्मेशन अब यहां पर दो तर land बनें γें qapital t चित और स्मॉल टी Bluetooth लिए'RE घैंप्तल टी इसमॉल टी आपके सेम त्यां का अब हमें बनाना है एसफिल जनिश 이제 अब बदेखेंगे कि एसफितू जनिशन में कौन कौन से हमें क्रेक्टर मिलेंगे तो इसकी लिए हम इक बुर्ड का ऩाइं चैकर बॉर्ड या पुनिटS कुपर में दूब भी बूलते हैं ठीक है देखते हैं कैसे बनाते हैं इसको तो देखते हैं अगर आपको तो चेकर बोड में डिबे बनाने है तो इसका सिंपल सा ट्रिक यह है कि आपको number of gamits count करने है तो इधर number of gamits कितने है two और इधर कितने है two तो आप इन दोनों को multiply करेंगे यानि two into two is equal to four यानि कि आपको ऐसा डिबा बनाना है जिसमें कितने खाने हो चार खाने हो अब देखे कै अब आपको इसमें सिंपल सा gamits को प्लेस कर देना है देखे गमिट्स कैसे प्लेस करेंगे तो आपको एक capital यहां लिख देना है small t फिर एक capital यहां और small t और आपको अपनी मर्जी से male female को indicate कर देना है इसको मैं male indicate कर देता हूँ और इसको मैं female indicate करता हूँ आप अपनी मर्जी से किसी को भी male कर सकते है और आप किसी को भी female कर सकते है अब देखे अब आपको सिंपल सा gamit लाना है capital T, capital T, एक उपर से लाएंगे, एक side से लाएंगे, capital T, यानि क्या बन जाएगा यह tall, ठीक है अब इदर आए, capital T, small T, ये भी क्या है, tall, हमेशा capital वाला आगे ही रहेगा, भले कहीं कहीं से भी आए, उसको आप हमेशा capital वाले को आगे ही रखना है, ठीक है, आप ऐसा मत कर देजेगा, small T को आगे कर देखे और capital T को पीछे, वो सही नहीं है, इदर आए, small T, small T, that is a dwarf, अब हमें देखना है, कितने tall मिले, तो हमें tall कितने count कीजिए एक बार, एक, दो, तीन, तो हमें tall कितने मिले, तीन tall मिले, और एक हमें क्या मिला, dwarf मिला, तो तीन tall एक ड्वाफ, इसको हम बोलते हैं, phenotypic ratio, क्या बोलेंगा हमें से, phenotypic ratio, phenotypic ratio क्या हमारा, 3 ratio 1, यह किसका phenotypic ratio है, monohybrid cross का, याद रखना हमें सा, कि monohybrid cross का phenotypic ratio कितना आता है, 3 ratio 1 आता है, अब हम देखते हैं, genotypic ratio, तो genotypic ratio में कुछ नहीं, जितना भी genotypes बने हैं, genotypes किस टाप के बने हैं, तो बना है capital T, capital T, एक बना है capital T, small t, और एक बना है small t, small t, बस इसको place करना capital T, कितना मिला है, 1, capital T, small t, 2, small t, small t, 1, तो genotypic ratio क्या हो जाएगा, 1 ratio, 2 ratio, 1, क्या हो जाएगा, 1 ratio, 2 ratio, 1, phenotypic ratio, 3 ratio, 1, genotypic ratio, 1 ratio, 2 ratio, 1, ठीक है, इतना समझ आता है, तो mono hybrid cross के लिए इतना आपके दिमाग में fit होना चाहिए, कि genotypic ratio क्या होता है, phenotypic ratio क्या होता है, gamits कैसे बनाते है, इस step पर आपको gamits formation important है, कैसे बनाना है, आपको दोनों character को side कर देना है, यानि अलग कर देना है, तो इससे आपके number of gamits या type of gamits पता लग जाएगा, फिर उसके बाद आपको checkerboard प्लेस करना है, checkerboard प्लेस करने के लिए पले आपको पता होना चाहिए कितन पता लग जाएगा, अगर यही आप die hybrid करेंगे, तो उसमें 16 खाने वाली डिबे बनते है, ठीक है, उसके हिसाब से आप gamit place करेंगे, फिर उसके बाद आपने निकालेंगे, तो इस video के लिए इतना ही काफी है, इसमें हमने mono hybrid cross cover कर लिया है, law of dominance cover किया है, genotypic ratio कैसे calculate करते है, यह हमने cover कर लिया है, thank you.